नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। इससे पहले हमने जो पढ़ा था देखना, चाहे वो एल टी टेट के लिए हो या LTcommission के लिए हो, हमने पत्राचार जिसके बारे में जाना था, जो कि आपका प्रयोजन मूलक हिंदी के अंतर्गत आता है, जिसमें हमने सामान्य सा परिचय पत्राचार के बारे में जाना था कि पत्र लिखते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है, पत्र के मुख्य अंग या तत्व कौन कौन से होते हैं जो बहुत ही ज़रूरी हैं पत्र लेखन में, और कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जिनको हमें ध्यान रखना होता है। तो ये सारी बातें हमने पत्र से रिलेटेड पहले ही पढ़ ली थी। आज हम इसमें मुख्य रूप से देखिए, जो हमारा सामाजिक पत्र रहता है वो उतना ज़्यादा नहीं रहता, या फिर आप पारिवारिक पत्र की बात करते हैं तो वो ज़्यादा ज़रूरी नहीं है हमारे लिए, क्योंकि प्रयोजनमूलक हिंदी के अंतर्गत आपके काम की जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो थे आपके प्रशासकीय पत्र या जो सरकारी पत्र हैं, जिनको आप कार्यालयी पत्र के नाम से भी जानते हैं देखना, उसको आप थोड़ा सा डिटेल से पढ़ते हैं, जिनमें से मुख्य रूप से हमारा जो सरकारी पत्राचार है इसको हम आज देखने वाले हैं। और सरकारी पत्राचार को भी आप देखेंगे इसके बहुत सारे रूप हो सकते हैं, जिनमें से मुख्य हैं जैसे आपकी कोई अधिसूचना होती है, कोई आपका मेमोरेंडम होता है, ठीक है, जैसे आपका टेंडर जिसको हम कहते हैं टेंडर नोटिस निकलता है, कुछ ऐसे बहुत सारे इसमें रहते हैं। कुछ आपके डेमी ऑफिशियल लेटर रहते हैं जिसको आप अर्ध सरकारी कहते हैं, किसी को आप ऑफिशियल लेटर कहते हैं। इन सब बातों के बारे में आपको एल टी टेट और LTcommission दोनों ही एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये वाली क्लास आप दोनों ही क्लासेस के स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इसके साथ साथ अगर कोई ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर का विद्यार्थी भी इस क्लास को देख रहा है तो उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि उन्हें एक पूरा वर्णनात्मक प्रश्न जो है यहाँ से बनता है, जो कि आई थिंक छः या सात नंबर का रहता है, तो उनके लिए भी ये क्लास महत्वपूर्ण होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा सरकारी समाचार पत्र, और सरकारी समाचार पत्र क्या होता है इसके लिए आप पहली वाली क्लास जो है वो ज़रूर देख लें, जिसमें हमने इन सब बातों को डिस्कस किया हुआ था पत्र के प्रकार में ही, जो सामान्य क्लास थी हमारी पत्राचार से रिलेटेड। अब यहाँ पर है सरकारी पत्र। तो मुख्य रूप से आपको ध्यान रख लेना है कि जो सरकारी पत्र रहते हैं ये दो प्रकार के माने गए हैं। ये दो प्रकार कौन कौन से हैं, यहाँ पर देखिए, पहला लिखा है सामान्य व्यक्ति को संबोधित करके लिखे जाने वाले जो पत्र होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं आपका जो सरकारी पत्र ही रहता है इसमें, ठीक है, या सरकारी पत्राचार की बातें। तो दो प्रकार हैं इसके, ठीक है, जिसमें हम किसी सामान्य व्यक्ति विशेष को ही क्या कर रहे हैं, संबोधित कर रहे हैं। जैसे इसमें सरकारी पत्र आता है, अर्ध सरकारी पत्र भी आता है, ज्ञापन भी आता है, ज्ञापन सूचना, मंजूरी पत्र, अनुस्मारक, पृष्ठांकन, अशासनिक पत्र, तार, द्रुत पत्र एंड मितव्यय पत्र या सेविग्राम।
ये जो है आपके पहला प्रकार है। दूसरे प्रकार है आपका सामान्य सूचनाएं। सामान्य सूचनाओं में आपको सिंपल सा याद रख लेना है कि जहां पर किसी व्यक्ति विशेष को संबोधित करके न लिखा जाए, बल्कि उसमें क्या रहती हैं आपकी मुख्य रूप से कुछ सामान्य सी बातें हैं जो सूचनाएं इत्यादि ही रहती हैं। तो ये दो प्रकार हैं जिस तरीके से आप देखेंगे कि जो हमारे सरकारी पत्र हैं उनको हम विभाजित करते हैं। अब सामान्य सूचनाएं से संबंधित क्या है, जैसे अधिसूचना है तो आप सब लोग जानते हैं कि कोई विशेष प्रकार की सूचना रहती है तो वो क्या रहती है आपकी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है, है ना। सार्वजनिक सूचना तो सभी व्यक्तियों के लिए सूचना है ना, या फिर नीलामी सूचना भी रहती है इसमें, निविदा सूचना जिसको आप टेंडर नोटिस कहते हैं, इसको भी आप देखेंगे। और इनको अंग्रेजी में क्या कहते हैं ये चीज़ें आपको ज़रूर पता होनी चाहिए, खासकर एल टी टेट वालों को, LT Commission वालों को भी यही चीज़ है और बीए के विद्यार्थियों के लिए भी यही बात महत्वपूर्ण है, क्योंकि कई बार पूछते हैं कि टेंडर नोटिस से क्या अभिप्राय है, तो वो आपको याद रख लेना है निविदा सूचना। अगर नीलाम सूचना हो तो वो क्या है, वो आपका ऑक्शन नोटिस हो, ठीक है, जैसे आप ऑक्शन देखते हैं, है ना। वैसे ही आपका इसमें उद्घोषणा आदेश है, इसको भी आप याद रखेंगे, प्रोक्लेमेशन ऑर्डर्स, ठीक है। और संकल्प है जिसको आप रेजोल्यूशन के नाम से जानते हैं, विज्ञापन को तो खैर सभी लोग आप समझते ही हैं, एडवर्टाइजमेंट। और साथ ही साथ आपका परिपत्र हो गया जिसको हम सर्कुलर कहते हैं। इसके साथ साथ आपका कार्यालय आदेश है ना, जिसको आप ऑफिस ऑर्डर के नाम से जानते हैं, प्रेस विज्ञप्ति है और कार्यालय ज्ञापन है। तो इनको भी आप देखेंगे आगे विस्तार से एक एक करके कि क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। अब यहाँ से आपके काम के, वैसे तो ये सारे ही हैं, लेकिन मुख्य रूप से जो जो पूछे जाते हैं हम उनको ही इस क्लास में देखने वाले हैं, सरकारी पत्रों के जो रूप रहे हैं। हालांकि इसके अलावा भी बहुत सारे रूप जो हैं वो हो सकते हैं, लेकिन हमारे काम के जो यहाँ पर रहेंगे उनको हम जो है थोड़ी देर में ही देखने वाले हैं कि कौन-कौन से हैं वो। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा है देखिए आपका आ, सरकारी पत्र, इसको आपको पढ़ना पड़ेगा। अर्ध सरकारी पत्र भी आप पढ़ेंगे, ज्ञापन मेमोरेंडम के बारे में भी आप पढ़ना है, मंजूरी पत्र जिसको सैंक्शन लेटर कहते हैं ये भी पूछा जाता है, देखना इसको भी आप याद रखें। इसके अलावा अनुस्मारक यानी कि रिमाइंडर पूछा जाता है, इसको याद रखना पड़ेगा कि क्या है, इसके बारे में जानकारी रखना ज़रूरी है। तो यहाँ पर पांच चीज़ें यहाँ से होगी, फिर पांच चार पांच चीज़ें सामान्य सूचना से, जैसे आपका अधिसूचना, सार्वजनिक सूचना, इसके बारे में। नीलाम सूचना उतनी ज़रूरी नहीं है अभी आपके लिए, लेकिन महत्वपूर्ण है आपका निविदा सूचना जिसको टेंडर नोटिस कहेंगे, ये ज़रूरी है। आ, संकल्प के बारे में भी आप ज़रूर पढ़ें, ठीक है। और विज्ञापन हो गया, ये भी महत्वपूर्ण हो सकता है। प्रेस विज्ञप्ति मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा। और कार्यालय आदेश। तो यहाँ से जो सामान्य सूचनाएं हैं ये ज़्यादा काम की हैं देखना, इसलिए इनको बहुत ही बारीकी से आपको देखना है कि इनके इनको किस रूप में लिखा जाता है, क्या क्या इसमें मुख्य बातें हैं और किसके बीच में ये पत्र व्यवहार रहता है, ये सारी चीज़ें जो हैं आप इस इसमें देखेंगे। तो चलिए एक एक करके हम इनमें से जो मुख्य मुख्य हमारे ये जो आपका पत्राचार के प्रकार हैं, सरकारी पत्राचार के, इनको हम देखेंगे। तो पहले पहल आपकी स्क्रीन पर है, यहाँ पर देखिए अधिसूचना, जिसको हम नोटिफिकेशन के नाम से जानते हैं। तो आप सब लोग नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन जो है हम सब लोग चिल्लाते रहते हैं कि इसकी नोटिफिकेशन नहीं आई, उसकी नोटिफिकेशन नहीं आई। तो यही नोटिफिकेशन यहाँ पर है जिसको हम क्या कहते हैं, अधिसूचना कहते हैं। तो यहाँ पर चार पांच महत्वपूर्ण बिंदु है इसके जो आपको याद रखने हैं। पहले पहल बोला गया है देखना कि इस तरह के पत्र सरकार या कार्यालय की ओर से जनसाधारण, अधिकारियों और कर्मचारियों की जानकारी के लिए जारी किए जाते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि कोई भी अधिसूचना रहती है तो वो किसकी तरफ से होता है, सरकार या कोई भी संबंधित कार्यालय हो सकता है जो अपनी सूचनाएं जारी कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ से आप सिंपल सा याद रखेंगे कि सरकार या कार्यालय की ओर से आम जनमानस के लिए या व्यक्ति विशेष के लिए नहीं बल्कि संपूर्ण जनता के लिए क्या रहता है, या फिर कोई अधिकारी है या फिर कोई कर्मचारी है, उन सब की जानकारी के लिए क्या करता है, एक सूचना निकालता है, जिसको हम अधिसूचना के नाम से जानते हैं। ये पत्र कहाँ पर प्रकाशित होता है, सरकारी गजट में भी प्रकाशित होना चाहिए। जैसे आपके एग्जाम की कभी नोटिफिकेशन निकलती है तो वो भी क्या है, वो भी आप जो आपका सरकारी पत्र होती हैं, गजटें होती हैं, उसमें आप देखते हैं कि वो प्रकाशित रहता है और उसके बाद ही जो है बाकी की आगे की प्रक्रिया जो है वो रहती है। क्योंकि इसके बाद आप जो महत्वपूर्ण चीज़ें पढ़ने वाले हैं वो है आपका प्रारूपण, टिप्पण और प्रतिवेदन। अब ये जितने भी पत्र हैं, ये सारे के सारे पत्र जो हैं वो उसी प्रक्रिया से होकर के गुजरते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मान लीजिए आपने एक अधिसूचना जारी की, उसका फिर एक ड्राफ्ट बनेगा पूरा कि क्या क्या चीज़ें हैं, इतनी सीट्स हैं, उतने लोगों को एज आपके बैच वाइज भरना है, उतने लोगों को जो है आपके कमीशन के ज़रिए भरना है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये सारा प्रोसेस जो है आपका इसके बाद का है। तो इससे पहले आप इन चीज़ों को थोड़ा थोड़ा अच्छे से ज़रूर समझें कि सूचना क्या है, अधिसूचना क्या है, सार्वजनिक सूचना क्या है। तो यहाँ पर ये चीज़ यहाँ पर देखनी है आपको। इस प्रकार के पत्र अन्य पुरुषों में ही लिखे जाते हैं। ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, देखना, चाहे वो अधिसूचना को लेकर के हो, चाहे वो पत्रों को लेकर के हो, है ना, जो भी आपके सरकारी पत्र हैं। तो इसलिए ध्यान में रखिएगा कि ये अन्य पुरुष, तो तीन प्रकार के जो आप देखते हैं देखना, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष, ये रहता है ना। तो इसमें इस तरीके की शब्दावली का प्रयोग किया जाता है जहाँ पर मैं, हम, ये नहीं रहेगा बल्कि आप जैसे शब्दों की बात यहाँ पर रहेंगी वे। ठीक है, ऐसे तो अन्य पुरुषों में ही लिखा जाता है आपका कौन सा, जो आपका नोटिफिकेशन है। ठीक है, इसमें कर्मचारियों आदि की जानकारी के लिए नियमों एवं आदेशों की घोषणा, राजपत्रित अधिकारियों की नियुक्ति, पदोन्नति, छुट्टी आदि की सूचनाएं जो हैं वो रहती हैं। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि भाई क्या क्या बातें होती हैं। तो ये बोल रहा है कि जो कर्मचारी इत्यादि हैं उसकी जानकारी के लिए या फिर जनसाधारण की जानकारी के लिए क्या किए जाते हैं, कुछ नियमों और आदेशों की घोषणा, ठीक है, या फिर जो राजपत्रित अधिकारी हैं उनको नियुक्त किया गया है, कहाँ पर किसका तबादला हुआ है, ठीक है, या फिर उसको कब जो है हमारे विभागों में छुट्टी रहती रहेगी, कब जो है वो खुला रहेगा, इन सब चीज़ों को लेकर के इसमें बात रहेगी। ठीक है, तो ये बात यहाँ पर आपको याद रखनी है। तो ये था सामान्य सा परिचय देखना आपका किसके बारे में, अधिसूचना के बारे में। तो अधिसूचना से आपको सिर्फ इतना सा ही याद रख लेना है कि ये भी किसी भी कार्यालय या फिर सरकार के द्वारा जन सामान्य को जो है सूचित करने के लिए दी जाने वाली जो जानकारी रहती है वही आपका क्या है, अधिसूचना है। और इसको सरकारी गजट में प्रकाशित करना भी ज़रूरी होता है और अन्य पुरुष में ही इसे लिखा जाना होता है। ठीक है, ये थी आपकी पहले पहल देखना अधिसूचना। तो आई होप कि आप सामान्य सा परिचय इसका जान गए होंगे। हालांकि इतने ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से नहीं रहते हैं, लेकिन फिर भी आपको पढ़ना ज़रूर है ताकि आप बाद में ये ना कहें कि हमने इस विषय को जो है टच नहीं किया था। इस बार एल टी टेट के प्रश्न पत्र में आपने देखा होगा, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न जो है वो पूछे गए थे। नेक्स्ट जो आता है इसके बाद सार्वजनिक सूचना, जो दूसरा प्रकार है देखना। तो सार्वजनिक सूचना से हम क्या समझते हैं, यहाँ पर लिखा है देखिए, रिक्त स्थानों के ज्ञापन, नीलामी और निविदा की सूचनाएं, यानी कि टेंडर की जो सूचनाएं हैं वही आपकी क्या कहलाती हैं, सार्वजनिक सूचनाएं कहलाती हैं। ठीक है, तो इसको आप पहले पहल याद रखिए, इसको भी देखना है। और ये भी समाचार पत्रों और पोस्टरों आदि के जरिए प्रसारित की जाती हैं। ठीक है, मतलब व्यक्ति विशेष देखेंगे आपके कोई खाली पद भरे पड़े हैं, जैसे अभी अध्यापक के खाली पद भरे पड़े हैं, फलाने जो विभाग में है उतने कर्मचारियों के पद खाली पड़े हैं। ठीक है, तो उसके जो ज्ञापन हैं या फिर किसी भवन या किसी क्षेत्र विशेष का जो कोई ज़मीन विशेष है उसकी नीलामी और कोई मान लीजिए किसी कैंटीन का किसी को टेंडर देना है या किसी आपके भवन निर्माण इत्यादि के कार्य का किसी को टेंडर देना है, तो उसकी जो भी सूचनाएं रहती हैं उनको हम क्या कहते हैं, सार्वजनिक सूचनाएं कहते हैं। ठीक है, तो पहले थी अधिसूचना जो कि कार्यालय की तरफ से थी, लेकिन यहाँ पर ये कार्यालय की तरफ से भी हो सकता है सार्वजनिक सूचना, या फिर आपके कोई व्यक्ति विशेष से भी इस प्रकार से सूचनाएं दे सकता है। तो यहाँ पर सार्वजनिक सूचनाएं ये रहेंगी। ये प्राय समाचार पत्रों और पोस्टरों इत्यादि के जरिए प्रसारित की जाती हैं। ये तो ऑब्वियस सी बात है कि तभी वो सूचना बनेगी। सूचना में प्रारंभ में सूचना प्रकाशित करने वाली संस्था का नाम अवश्य होना चाहिए, ये बात आपको ध्यान में रखना है। जब भी हम सार्वजनिक सूचना देते हैं तो कौन उसको प्रदान कर रहा है। ठीक है, जैसे मान लीजिए किसी भवन निर्माण के लिए कोई टेंडर नोटिस निकाला गया है, ठीक है, तो वहाँ पर उसका पता होना चाहिए कि किसने ये टेंडर निकाला हुआ है। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। तो ये बोल रहा है कि सूचना प्रकाशित करने वाली संस्था जो है उसका नाम भी रहेगा, अधिकारियों का नाम और पता, सब कुछ जो है इसमें आपको देखना, देखने को मिलता है। ठीक है, चाहे वो किस पद पर आसीन है, कौन से कार्यालय में है, ये चीज़ आपको देखनी है। जैसे आप देखते हैं हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में कोई नोटिफिकेशन निकले तो नीचे लिखा रहेगा कि हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय संस्कृत विभाग में अगर कोई पोस्ट है, चाहे वो क्लर्क की है, चाहे वो अध्यापक की है, चाहे वो स्वीपर की है, या फिर वॉचमैन की है, या कुछ और चीज़ है, ठीक है, तो वो आपको पूरा का पूरा उसमें क्या रहता है, मेंशन करना रहेगा। ठीक है, तो सार्वजनिक सूचना से संबंधित चीज़ आपको ऐसे करके यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो इतनी सी बातें हैं जो आप सार्वजनिक सूचना से याद रखेंगे। तो ये दो जो प्रकार के जो पत्राचार के रूप या प्रकार हमने देखे जिनको आप देखेंगे, है ना, यहाँ से प्रश्न आपको पूछ सकता है, ठीक है। अब इसके बाद हम आगे देखेंगे तीसरा जो रूप है, देखिए ये है आपका उद्घोषणा, जिसको हम प्रोक्लेमेशन के नाम से जानते हैं। तो सार्वजनिक सूचना तो पब्लिक नोटिस था, उसमें तो कोई ज़्यादा दिक्कत परेशानी की बात थी नहीं। उद्घोषणा से आपको याद रख लेना है, इसको खाली घोषणा के नाम से भी आप जान सकते हैं, ठीक है, या फिर आप उसको उद्घोषणा भी कह सकते हैं। तो ये क्या है, इसमें किसी भी राष्ट्रीय महत्व के विषय पर सरकारी निर्णय का प्रसारण रहेगा, यानी कि कोई भी राष्ट्रीय महत्व की बात है तो सरकारी निर्णय का अगर प्रसारण उस पर हो रहा है तो वो क्या है, आपका घोषणा है। घोषणाएं प्राय राष्ट्रपति या राज्यपाल के हस्ताक्षरों से ही होती हैं, ये बात आपको सामान्य से समझ में रखनी है। कोई ज़्यादा चीज़ इसके बारे में नहीं है कि जब तक राष्ट्रपति या राज्यपाल के हस्ताक्षर नहीं होंगे तब तक उस घोषणा को जो है वो नहीं माना जाएगा। और इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है आपको कि घोषणा में किसी भी प्रकार का फिर परिवर्तन नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि जो भी हमारी घोषणा होती है देखना वो क्या होती है, वो कानून के ज़रिए या यूँ कहें कि विधि पूर्वक विधि विधान से ही जो है उसको क्या किया जाता है, बनाया जाता है, है ना। तभी जो है राष्ट्रपति या राज्यपाल उस पर हस्ताक्षर करेगा, जिससे किसी भी प्रकार का किसी को कोई नुकसान इत्यादि ना हो, ठीक है। तो इसलिए घोषणा में कोई भी परिवर्तन नहीं किया जाता, ये बात इसकी इंपॉर्टेंट है। बाकी चीज़ें तो सेम वैसी ही हैं जैसी दूसरी आपने पढ़ी, ठीक है। तो उद्घोषणा के बारे में कुछ ज़्यादा चीज़ें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, इतनी सी बातें अगर आप याद रख लेंगे तो आपका काम जो है आसानी से हो जाएगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर संकल्प, जिसको हम प्रस्ताव भी कहते हैं या रेजोल्यूशन के नाम से भी आप सब लोग जानते हैं। देखना, चाहे हिंदी में पढ़िए चाहे अंग्रेजी में पढ़िए, रेजोल्यूशन ये पुराने पेपर में पूछा गया है देखना कि संकल्प या प्रस्ताव को आ, मतलब पारिभाषिक शब्दों में आप इसको पढ़ते हैं तो वहाँ से आपको खासकर ये LT Commission के विद्यार्थियों के लिए बहुत ज़रूरी है कि इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, क्योंकि आपने पुराने पेपरों में बहुत बार देखा होगा रेजोल्यूशन भी पूछा गया है, एडवर्टाइजमेंट भी पूछा गया है, पारपत्र, परिपत्र ये क्या होते हैं इनको भी पूछा गया है, ज्ञापन को पूछा गया है, अनुस्मारक को पूछा गया है। तो ये सारी बातें जो हैं आपको कहाँ पर मिलती हैं, ये आप बीए फर्स्ट ईयर की जो प्रयोजन मूलक हिंदी की पुस्तक है उससे भी आप देख सकते हैं। अगर आपके पास एचजी पब्लिकेशन का व्याकरण है तो उससे भी जो है आप इनको पढ़ सकते हैं, इनका अंग्रेजी मीनिंग। और यहाँ से LT Commission वालों के लिए तो लगभग नौ दस क्वेश्चन वहीं से ही रहते हैं जो कि आपको इससे रिलेटेड रहते हैं, ठीक है। तो उसको भी पढ़ना है और एल टी टेट वालों को भी ये पढ़ना है, उनको एक दो प्रश्न ही यहाँ से पूछता है, ठीक है। तो आप सब लोगों के लिए ज़रूरी है कि इंग्लिश मीनिंग क्या है इसका, है ना। बाकी बात की चीज़ें हैं, इतना डिटेल तो अभी तक पूछा नहीं है, लेकिन अब आपको तैयार रहना है। एग्जाम लगातार आप देखते हैं कि क्या हो रहा है, कठिन से कठिनतर होता जा रहा है, ठीक है। तो संकल्प या प्रस्ताव से हम क्या समझते हैं कि सरकार की नीति संबंधी जो महत्वपूर्ण विषयों की सूचना रहती है उसको ही हम क्या कहते हैं, आपका संकल्प, ठीक है। जांच समिति या आयोगों की सूचना जो रहती है आपकी देखना, वो भी इसी तरह से ही, या यूँ कहें कि आपके रेजोल्यूशन के ज़रिए ही दी जाती हैं। जांच समितियों के जो प्रतिवेदन हैं उनके परिणामों की घोषणा, प्रतिवेदन का मतलब होता है रिपोर्ट्स। तो कई बार ये भी आपको प्रश्न पूछता है, देखना प्रतिवेदन को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, रिपोर्ट, ठीक है। तो जो जांच समितियां इत्यादि रहती हैं, आयोग इत्यादि जो रहते हैं, उसकी जो भी रिपोर्ट्स के परिणाम इत्यादि रहते हैं, उनकी घोषणा को भी हम क्या कहते हैं, रेजोल्यूशन भी के नाम से जानते हैं। यानी कि ये सारा प्रोसेस एक ही है। तो कई बार आपको प्रश्न ऐसा पूछा जा सकता है कि एक रेजोल्यूशन के भाग कितने होते हैं, ठीक है, या फिर एक संकल्प है उसके कितने भाग हैं, ऐसे प्रश्न आपको आ सकता है। या प्रस्ताव कोई है, रखा गया है प्रस्ताव, तो उसके कितने भाग होते हैं। सबसे पहले उस, उसकी एक पृष्ठभूमि तैयार की जाती है ना, कि मान लीजिए आपने किसी सड़क निर्माण का रेजोल्यूशन पास करवाना है तो उसमें उसके चार भाग हैं। पहली चीज़ पृष्ठभूमि, दूसरा विवाद आदि के कारण सरकार द्वारा दिए गए आदेशों का उल्लेख, कि अगर कोई विवाद वगैरह है तो उसमें सरकार के क्या आदेश हैं उनका उल्लेख भी ज़रूरी है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये होगी। तीसरी, संकल्प की रूपरेखा, वो भी बहुत ज़रूरी है देखना कि अगर आपने कोई रेजोल्यूशन बनाना है तो उसकी रूपरेखा हमारे पास होना ज़रूरी है, जिसको आप प्रारूप कहते हैं, ड्राफ्टिंग, ठीक है। प्रा प्राक का मतलब होता है प्रारंभिक, रूप का मतलब हुआ आप सब लोग जानते हैं उसका रूप है ना, आ, कि वो कैसे बनेगा, ठीक है, प्रारंभिक रूप जिसको हम मानते हैं। लास्ट में जो चौथा इसका भाग रहता है, उन अधिकारियों को निर्देश जिन्हें संकल्प भेजा जाना है, कि भाई जिसको हम ये रेजोल्यूशन भेज रहे हैं उनके क्या आदेश हैं या उनके क्या निर्देश हैं। ये चार चीज़ें जो है बहुत ज़रूरी हैं। आप देखेंगे कि ये हमारी जो निजी ज़िंदगी है, या यूँ कहें कि हमारी जो डेली दिनचर्या है, उसमें आप जो है इस तरीके के शब्दों को ज़रूर देखते हैं, तभी तो इसको प्रयोजन मूलक हिंदी बोला गया है, ठीक है। तो इसलिए ये समझ में रखना बहुत ज़रूरी है, थोड़ा थोड़ा इसके बारे में जानना ज़रूरी है कि रेजोल्यूशन क्या होता है, उद्घो उद्घोषणा क्या होता है, या फिर आपका विज्ञापन क्या होता है, या फिर जो है आपका अधिसूचना क्या होता है, सार्वजनिक सूचना क्या होता है, इन सब विषयों पर आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये था संकल्प, जिसके बारे में आप थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखें। अब इसके बाद आता है देखिए परिपत्र, या इसको हम कहते हैं गश्ती चिट्ठी। गश्ती चिट्ठी से आप इसको ज़्यादा अच्छे तरीके से याद रख सकते हैं, परिपत्र से भी याद रख सकते हैं। और ये भी पीवाईक्यू में पूछा हुआ है, देखना आपको। एक होता है आपका परिपत्र, एक होता है पारपत्र। पारपत्र यानी कि पासपोर्ट, ठीक है, वहाँ से याद रख लेना कि दूर जाने वाला, ठीक है। लेकिन यहाँ पर है आपका परिपत्र। परिपत्र मतलब सर्कुलर, गश्ती चिट्ठी, गश्त लगाना एक तरीके से, जिस तरीके से आप देखते हैं ना कि जो सिपाही हैं वो गश्त लगा रहे हैं, तो ठीक वैसे ही पत्र भी गश्त लगाता है। कब लगाता है यहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा। तो इसका मतलब सिंपल सा क्या है देखना, इसमें आप देखेंगे कि जब कोई एक ही सूचना या एक ही निर्देश या कोई आदेश अलग अलग मंत्रालयों, अलग अलग विभागों, कार्यालयों या फिर अधीनस्थ विभागों को भेजना होता है, तो इसके लिए लिखे जाने वाला जो सरकारी पत्र कहलाता है उसको ही हम क्या कहलाते हैं, हम क्या कहते हैं, गश्ती चिट्ठी या फिर परिपत्र कहलाते कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए एक पत्र है जो आप देखते हैं कि एजुकेशन सेक्टर से संबंधित है, तो उसमें आप देखेंगे कि एक पत्र जो है वो कई जगहों पर जाएगा, ठीक है, तो वो कई प्रोसेस से होकर के गुजरेगा, तो वही आपका क्या है, आपका गश्ती चिट्ठी, ठीक है। इसको आपने ध्यान में रख लेना है। आ, या फिर आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं देखना कि जो ये आपका पत्र है इसमें जो भी आपकी आदेश रहते हैं, ठीक है, या कोई भी सूचना रहती है, ठीक है, उसका प्रयोग इसमें रहेगा। और ये आपका एक सरकारी पत्र है, ठीक है, जो कार्यालय ज्ञापन के रूप में आप देखेंगे कि इसका हम प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो मतलब आप देखेंगे कि जिसमें कोई भी सूचना है, है ना, या कोई आपका आदेश है, है ना, तो वो क्या है, अलग अलग विभागों में जाएगा, ठीक है। इसको आप ध्यान में रखेंगे, यानी कि आपका पत्र क्या है, गश्त लगा रहा है, जा रहा है, ठीक है, और फिर लास्ट में उसको क्या मिलेगी, मंजूरी मिलेगी। यह भी यह क्या है, अन्य पुरुषों के बिना स्वनिर्देश के लिखा जाता है, यानी कि इसमें क्या रहेगा आपका, अन्य पुरुष में लिखा जाएगा और किसी भी प्रकार का निर्देश इत्यादि लास्ट में जो है वो नहीं रहेगा, ठीक है। तो इसको आप कहेंगे कि अन्य पुरुष और स्वनिर्देश के बिना जो है इसको लिखा जाता है। तो ये सामान्य सी चीज़ है परिपत्र के बारे में, इसको आप ज़रूर याद रखें, हो सकता है इसके बारे में भी आपको प्रश्न पूछें। तो बहुत सारे पत्र तो आपको ऐसे मिलेंगे जो कि अन्य पुरुष में ही लिखे जाएंगे, लेकिन कुछ रहेंगे जो आपको उत्तम पुरुष में लिखने हैं, वो आगे पढ़ेंगे। इसमें अगला जो प्रकार है देखिए, ये है कार्यालय आदेश। बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ऑफिस ऑर्डर, इसको भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ऑफिस ऑर्डर से हम क्या समझते हैं, मंत्रालय या संबंधित कार्यालय की ओर से अपने कर्मचारियों के प्रति जो आदेश प्रस्तुत किए जाते हैं उन्हें ही हम क्या कहते हैं, कार्यालय आदेश कहते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, कोई इसमें मुश्किल वाली बात नहीं है। संबोधन और स्वनिर्देश इसमें भी नहीं होता, किसी भी प्रकार का कोई संबोधन इत्यादि इसमें नहीं रहता। एक कार्यालय में किसी हम व्यक्ति विशेष के लिए तो नहीं लिख रहे हैं, ठीक है, तो वो समस्त आगे क्या है, अधिकारियों के लिए है, ठीक है। तो मंत्रालय और संबंधित कार्यालय की ओर से जो कर्मचारियों के प्रति जो आदेश तैयार किया जाता है उसको ही हम क्या कहेंगे, कार्यालय आदेश। इसमें भी संबोधन और स्वनिर्देश नहीं रहेगा, ये भी जो है आपका अन्य पुरुष में ही लिखा जाता है, ठीक है। तो इसमें कोई ज़्यादा बात नहीं थी, आपको प्रश्न बनने की जो संभावना है वो आप समझ गए होंगे कि कहाँ से बनेगा, ठीक है। उसके बाद आता है प्रेस विज्ञप्ति, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है देखना। प्रेस विज्ञप्ति के बारे में भी आप जरूर जानें। सरकार या किसी संस्था द्वारा अपनी किसी नीति, निर्णय, आदेश, प्रस्ताव आदि को जनसाधारण तक पहुंचाने के लिए पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित जो सूचनाएं होती हैं उन्हें ही क्या कहा जाता है, प्रेस विज्ञप्ति या प्रेस कम्युनिक्यू कहा जाता है। तो आपको ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है देखना कि भाई जब सरकार अपनी नीति, निर्णय, आदेश या प्रस्ताव आदि को जनसाधारण तक पहुंचाने के लिए किसका प्रयोग करता है, पत्र पत्रिकाओं में जो सूचनाएं प्रकाशित करता है उसको किस नाम से जाना जाता है, तो तब आप याद रखेंगे इसके लिए कहा जाएगा प्रेस विज्ञप्ति। याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हो सकता है यहां से प्रश्न आपको बन जाए। समाचार पत्रों को इसमें परिवर्तन करने का कोई भी अधिकार नहीं होता, यानी कहने का मतलब यह है कि प्रेस विज्ञप्ति अगर किसी भी पत्र में हम दे रहे हैं तो उसकी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो उसको वैसे के वैसे ही छापें जैसे हमने उसको दिया है, ठीक है, या सरकार ने उसको जैसे प्रेस विज्ञप्ति दी है, ठीक है, उसमें वो कोई भी छेड़खानी नहीं करेगा, ठीक है। इन्हें वैसे ही छापा जाता है जैसे संस्था या सरकार द्वारा इनको लिखा गया हो, कहने का मतलब यही है, यानी कि प्रेस विज्ञप्ति में कोई भी आपको बदलाव नहीं दिखेगा, ठीक है। तो ये बात इसकी सामान्य सी होगी, इसको भी आपको ध्यान में रख लेना है। प्रेस विज्ञप्ति में केवल इतनी ही चीज़ें हैं जो आपके काम की हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक और चीज़ भी याद रख सकते हैं, इसको हम कई बार प्रेस नोट भी आप कहते हैं, है ना। तो इसमें आप ये भी जानेंगे कि भाई जो समाचार पत्रों के प्रतिनिधियों को बुलाकर क्या करते हैं, प्रेस गोष्ठी भी कई बार की जाती है, ठीक है। तो आप देखते हैं जिसको प्रेस कॉन्फ्रेंस इत्यादि के नाम से भी हम कई बार जानते हैं, ठीक है। तो इसको आप ध्यान देंगे। <clears throat> आ, मतलब उसके बाद जो है समाचार पत्र क्या कर सकता है, उसमें थोड़ा सा कांट छांट करके उसको छाप सकता है, अदरवाइज ये पूरी तरह से आपको क्या है, परिवर्तन का अधिकार उसको अपनी ओर से नहीं रहेगा। जब प्रेस गोष्ठी के लिए उनको बुलाया उसके बाद जो है वो कांट छांट करके उसको छापे छापेंगे, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर आप ध्यान में रखिएगा। और प्रेस विज्ञप्ति भी आपका एक प्रकार से क्या है, सूचना ही है, इसको भी आप ध्यान दीजिए, ठीक है। ये भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्या यह सूचना है, बिल्कुल रहेगा, ठीक है। उसके बाद आता है आपका कार्यालय ज्ञापन, जिसको हम ऑफिशियल लेटर कहेंगे, ठीक है, कार्यालय ज्ञापन, है ना। तो इसमें क्या है, विभिन्न कार्यालयों के बीच जो पारस्परिक पत्राचार है, यही आपको याद रख लेना है। तो आपको प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है कि कार्यालयों के बीच पारस्परिक पत्राचार को क्या कहा जाता है, तो आप सिंपल याद रखेंगे कार्यालय ज्ञापन, ये प्रश्न बन सकता है। प्रथम पुरुष में लिखा जाएगा, संबोधन और स्वनिर्देश का इसमें भी अभाव रहेगा। जिस मंत्रालय को यह ज्ञापन भेजा जाता है उसका पता पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे लिखा जाता है, यानी कि जो आपका मंत्रालय है जिसको हमने इसको भेजना है उसका पता हम कहाँ पर लिखेंगे, लास्ट में लिखेंगे, अंत में बाईं ओर, ठीक है। तो ये बात थी आपकी कार्यालय ज्ञापन से रिलेटेड, इसमें कुछ खास बात है नहीं। इसके बाद है सरकारी पत्र यानी कि ऑफिशियल लेटर, ये काम का है, थोड़ा सा इसको आपको अच्छे तरीके से देखना है। सरकारी पत्र क्या माना जाता है देखना, जो आपका, अब हम तो पढ़ ही रहे हैं सरकारी पत्राचार, तो इसमें आपका मेन जो सरकारी पत्र बोला गया है कि ये पत्र व्यवहार का सबसे उपयोगी अंग माना जाता है।
ठीक है, साथ ही साथ बोला गया कि इसने इसमें विस्तारपूर्वक निर्देश आदि भेजे जाने के प्रयोग में भी सरकारी पत्र जो है वो प्रयोग में लाया जाता है। ठीक है, और यह पत्र व्यवहार किसके बीच में होता है? भारत सरकार और राज्य सरकारों के बीच, तभी वो सरकारी बनेगा। और इसके साथ साथ विदेशी सरकारों के, राजदूतावासों के, राज्य सरकारों, अधीनस्थ कार्यालयों आदि के साथ पत्राचार के लिए जो है इसी सरकारी पत्र यानी कि ऑफिशियल लेटर्स का ही प्रयोग जो है वो किया जाता है। तो ये बात आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे कि भाई जो भी सरकारी संस्थाएं हैं उनसे संबंधित, ठीक है, आपका जो पत्र व्यवहार रहेगा वो क्या रहेगा, ऑफिशियल लेटर के नाम से जाना जाता है। और इस सरकारी पत्र में आप देखते हैं कि अगर कोई भी चीज़ कहनी हो तो यहाँ पर क्या लिखा रहता है, मुझे यह निर्देश हुआ है कि, इस तरीके से ही इसकी शुरुआत रहती है। यानी कि इसका मतलब ये होता है कि जो पत्र को भेजने वाला है वो अपनी ओर से कुछ भी न लिखते हुए जो भी चीज़ें कह रहा है उस पत्र में, वो सरकार की ओर से जो उसको आदेश हुए हैं, जो उसको निर्देश दिए गए हैं, उनके अनुसार ही वो उस पत्र को लिख रहा होता है। तो प्रश्न यहाँ पर आपसे ये पूछा जा सकता है कि मुझे यह निर्देश हुआ है कि, इस वाक्य से किस प्रकार के पत्र की शुरुआत होती है। तो आपको यहाँ पर सिंपल सा याद रख लेना है, इससे जो इस वाक्य से जो आपका कौन सा पत्र प्रारंभ होता है तो वह है आपका सरकारी पत्र। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। और सरकारी पत्र को ही बोला गया है कि ये व्यवहार का सबसे उपयोगी अंग माना जाता है आपके सरकारी पत्राचार में। ठीक है, ध्यान देना है आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है ये। ठीक है, तो ये था आपका महत्वपूर्ण चीज़। इसके बाद हम आगे देखते हैं अर्ध सरकारी पत्र के बारे में, जिसको डेमी ऑफिशियल लेटर के नाम से जानते हैं, डेमी ऑफिशियल। ठीक है, तो व्यक्तिगत तत्वों का इसमें क्या रहता है, समावेश रहता है। यानी कि अर्ध सरकारी है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें व्यक्तिगत तत्व रहेगी ही रहेगी। ठीक है, अधिकारियों द्वारा विचारों व जानकारी को आदान प्रदान करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। किसके द्वारा, जो अधिकारी हैं देखना वो। और साथ ही साथ आप देखेंगे कि इसमें किसी भी प्रकार की जो भी औपचारिकताएं इत्यादि हमें सरकारी पत्र में पूरी करनी पड़ती हैं वो इसमें नहीं रहती उतनी। जब व्यक्तिगता आ गई तो ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ पर व्यक्ति अपने अनुसार भी कुछ चीज़ें जो है वो इसमें रख सकता है। और साथ साथ बोला गया कि ये पत्र अधिकारी के व्यक्तिगत नाम के साथ वह उत्तम पुरुष एक वचन में लिखे जाते हैं। बहुत महत्वपूर्ण है देखना, उत्तम पुरुष एक वचन में लिखे जाने वाले पत्र, अर्ध सरकारी पत्र, ध्यान रखना है इसको आपको। इसमें प्रिय और प्रियवर जैसे संबोधन भी रहते हैं, जो कि हमने पहली क्लास में पढ़े थे कि कहाँ पर हम जो है प्रिय, प्रियवर इत्यादि का संबोधन करते हैं, कहाँ पर नहीं करते हैं। तो उसके लिए भी जो है आपको सामान्य पत्र वाली जो पहली क्लास है उसको एक बार ज़रूर देखना है। ठीक है, और साथ ही साथ बोला गया है कि इस पत्र को वही अधिकारी खोलता है जिसके नाम यह पत्र लिखा जाता है। तो कोई ऑफिशियल पत्र जैसे की भांति इसको नहीं पढ़ सकता, यानी कि जिसको हमने इसको भेजा है उसी को ही वो पढ़ना होता है।
ठीक है, वही उसको खोलता है। इसके अंत में प्रेषक आपका क्या लिखता है, प्रेषक, प्रेषक यानी कि भेजने वाला, वो क्या लिखेगा, आपका लिखकर हस्ताक्षर के बाद इसमें नाम नहीं लिखेगा। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जा सकता है, देखना कि किस प्रकार के पत्र में जो प्रेषक है वो अपने हस्ताक्षर के बाद जो है अपना नाम नहीं लिखता। तो यहाँ पर आप ध्यान में रखेंगे अर्ध सरकारी पत्र में, डेमी ऑफिशियल लेटर में जो है आपका प्रेषक अपना नाम नहीं लिखेगा, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अपने हस्ताक्षर लिखेगा और उससे पहले लिखेगा आपका। ठीक है, इतना सही। ओके, तो ये था आपका अर्ध सरकारी पत्र, जिसकी जो मुख्य मुख्य बातें हैं जो आपको यहाँ पर ध्यान रखनी थी। इसके बाद आगे आता है देखिए ज्ञापन, जिसको मेमोरेंडम के नाम से जानते हैं। ये प्रश्न LT Commission में भी पूछा गया है कि ज्ञापन को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है, तो ये आपका मेमोरेंडम, इसको आप ध्यान रखेंगे। मेमोरेंडम से हम क्या समझते हैं, जब आप देखेंगे कि कोई मंत्रालय द्वारा अपने अधीनस्थ कार्यालयों, प्रभागों और अनुभागों को लिखे जाने वाला पत्र ही क्या कहलाएगा, आपका ज्ञापन कहलाता है। यानी कि कोई भी मंत्रालय क्या करता है, अपने से नीचे के जो कार्यालय हैं या कोई विभाग हैं, है ना, उनके लिए जो लिखा जाने वाला पत्र है उसको ही क्या कहेंगे, ज्ञापन कहेंगे। ठीक है, इसका प्रयोग मंत्रालय के भीतरी पत्र व्यवहार के लिए होता है। किसके लिए होता है, भीतरी पत्र व्यवहार के लिए। साथ ही साथ बोल रहा है कि कर्मचारियों द्वारा प्राप्त याचिकाएं, प्रार्थना पत्रों के उत्तर देने के लिए भी इसका प्रयोग हम करते हैं। जैसे हम बोलते हैं कि भाई हमने कोई भी याचिका रखी है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, उसके लिए एक मेमोरेंडम, एक ज्ञापन सौंपेंगे संबंधित अधिकारी को या उच्च अधिकारी को। ठीक है, अब ये बोल रहा है कि इसका प्रयोग क्या है, कर्मचारियों द्वारा प्राप्त याचिकाएं, प्रार्थना पत्रों का कोई उत्तर देना हो तो उसके लिए हम इसको प्रयोग में लाते हैं, जो आपका ज्ञापन है। ठीक है, तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है देखना ये, यानी कि आ, किसी भी काम को करवाने के लिए हम उच्च अधिकारी के पास जाते हैं अपनी कोई भी डिमांड्स इत्यादि को रख के। ठीक है, ये याद रख लेना है। इसे अन्य पुरुषों में लिखा जाता है, पुरुषों नहीं सॉरी, अन्य पुरुष में लिखा जाता है, ये भी बात महत्वपूर्ण है। अधिकतर पत्र आपने देखे यहाँ पर किसमें लिखे गए हैं, पुरुष, अन्य पुरुष में ही लिखे गए हैं। इसमें कोई संबोधन और स्वनिर्देश इसमें भी नहीं होता, यानी कि जो आपके पहले वाले, जो आपके मुख्य रूप से सूचना इत्यादि में जो चीज़ें थी वैसे ही। नीचे केवल प्रेषक के हस्ताक्षर और पद का ही उल्लेख इसमें रहता है कि जिसने ये भेजा है उसके इसमें सिर्फ हस्ताक्षर होंगे और उसके पद का उल्लेख होगा, बाकी इसमें और कोई चीज़ नहीं रहेगी। प्रेषिती का नाम व पद हस्ताक्षर के नीचे बाएं कोने पर लिखा जाता है। प्रेषिती का मतलब होता है जिसको हमने इसको भेजना है। ठीक है, तो ये बात भी आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। देखना, जिसको हम इसको भेज रहे हैं, ज्ञापन भेज रहे हैं, ठीक है, उसका नाम और पद क्या रहेगा, लास्ट में रहेगा आपके बाएं कोने पर। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर आप देखेंगे। ठीक है, तो प्रेषिती का नाम व पद हस्ताक्षर के नीचे बाएं कोने पर लिखा रहेगा। ठीक है, तो ये सामान्य सी बातें हैं जो आपको ज्ञापन में याद रख लेनी है। सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देखना कि अन्य पुरुष में लिखा जाएगा, संबोधन और स्वनिर्देश नहीं होगा, प्रेषक के हस्ताक्षर और पद का उल्लेख ही इसमें रहेगा। ठीक है, दोनों चीज़ें हैं, नाम और, और साथ ही साथ उसके पद का उल्लेख, हस्ताक्षर भी रहेंगे। जबकि पीछे आपने क्या पढ़ा, उसमें आपने देखा कि उसमें किसी भी प्रकार का आपका आपके नाम नहीं रहेगा, उसमें सिर्फ हस्ताक्षर रहेंगे और आपका लिखेगा, ठीक है। तो वो आप एक बार थोड़ा सा अच्छे से जानें आपके अर्ध सरकारी पत्र में, ठीक है। तो ये अर्ध सरकारी के बाद आपने देखा ज्ञापन, जिसको हम मेमोरेंडम कहते हैं, ठीक है, ये हो गया। चलिए इसके बाद और क्या चीज़ है, आगे आता है आपका सैंक्शन लेटर। सैंक्शन का मतलब होता है मंजूरी पत्र, ये भी आपको पूछा जाएगा, इसलिए इसको भी ध्यान में रख लेना है, ठीक है। मंजूरी पत्र के माध्यम से क्या है देखना, कोई भी मंत्रालय, विभाग या कार्यालय आदि को राष्ट्रपति या राज्यपाल की ओर से प्राप्त मंजूरी की सूचना दी जाती है। तो यहाँ पर इसके माध्यम से क्या बोल रहा है ये कि किसी भी मंत्रालय, विभाग, कार्यालय आदि को राष्ट्रपति या राज्यपाल की ओर से प्राप्त जो मंजूरी की सूचना दी जाती है वही आपका क्या माना जाता है, सैंक्शन लेटर माना जाता है। मंजूरी पत्र किसके नाम पर लिखा जाता है, ये प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है, तो इसको याद रखिएगा, मंजूरी पत्र जो है राष्ट्रपति के नाम पर लिखा जाता है, ठीक है। तो ये भी आपका सरकारी पत्र के समान ही रहता है देखना। और इसमें बोला गया है कि अंत में पृष्ठांकन के रूप में उन अधिकारियों का उल्लेख होता है जिनको प्रतिलिपि भेजी जा रही हो, ठीक है। तो पृष्ठांकन में क्या रहेगा कि जिन जिन अधिकारियों को, किन अधिकारियों का उल्लेख होगा जिसको इसकी प्रतिलिपि जो है वो भेजी जाएगी मंजूरी के लिए। जैसे मान लीजिए एक ऑफिस में आप देखेंगे, एक जैसे आप देखेंगे कोई विश्वविद्यालय की हम बात करते हैं, यूनिवर्सिटी की बात करेंगे, तो एक डीएस को जाएगी, एक डीएसडब्ल्यू को जाएगी, एक जो है आपके वाइस चांसलर को जाएगी, एक संबंधित विभाग को जाएगी। तो ऐसे करके जो प्रतिलिपियाँ प्रतिलिपियाँ हैं वो आपका क्या रहेगा, अंत में पृष्ठांकन के रूप में जो है उसमें उनका उल्लेख रहेगा कि कहाँ कहाँ हमने इसको भेजा है, ठीक है। इसकी प्रतियां वित्त मंत्रालय और महालेखा परीक्षक को भी भेजी जाती हैं मंजूरी पत्र की, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा कि वित्त मंत्रालय और महालेखा परीक्षक को भी किसकी मंजूरी आ, मतलब किसका आ, किसकी प्रतियां भेजी जाती हैं, तो याद रखेंगे आप मंजूरी पत्र की, यानी कि सैंक्शन लेटर की। बहुत ज़रूरी है ये, इसको आप ध्यान में रखिए। तो ये थे आपके जो मुख्य मुख्य पत्र के रूप हैं देखना, जिनको आपको ध्यान में रखना था। इसके अलावा और भी बहुत सारे रूप जो हैं वो हो सकते हैं जो कि आपकी पत्राचार से संबंधित हैं, है ना, उनको एक बार आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। बाकी उसकी पीडीएफ जो है मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। लेकिन अनुस्मारक ये भी एक महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको देख लेते हैं, बाकी चीज़ें आप बाद में देखते रहना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, संबंधित व्यक्ति कार्यालय या मंत्रालय से निश्चित अवधि में किसी पत्र का उत्तर प्राप्त न हो तो ऐसी स्थिति में अनुस्मारक भेजा जाता है, जिसको हम रिमाइंडर कहते हैं। मान लीजिए किसी विभाग ने आ, क्या किया है, आ, दूसरे विभाग को या फिर अपने ही संबंधित अधिकारी को किसी को कुछ चीज़ कही है, अगर वहाँ से कोई हमें रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है तो हम क्या भेजेंगे, उनको एक रिमाइंडर भेजेंगे। वही आपका क्या है, अनुस्मारक है, है ना, कि फिर से भेजेंगे, पुनः एक पत्र भेज देंगे और उसमें पहले वाले पत्र की बात भी कहेंगे कि मैंने ये चीज़ आपसे कही थी या ये हमने मांग की थी कि इस पर गौर किया जाना चाहिए, ठीक है। तो वो क्या रहेगा आपका रिमाइंडर या अनुस्मारक, ठीक है। इसमें पहले भेजे पत्र की भाषा को दोहराने के लिए खेद व्यक्त किया जाता है और कहा जाता है कि संबंधित विभागों के उत्तर निर्धारित अवधि में प्राप्त नहीं हुए। कि जैसे हमने बोला था कि रिजल्ट जो है वो हमारे इतने दिनों में आ जाना चाहिए, लेकिन अभी नहीं आया, तो विद्यार्थी लोग या फिर कुछ संस्थाएं जो हैं वो क्या करेंगी, वो प्रशासन तक जाएंगी कि हमारे जो हैं, आपने बोला था कि इतनी तारीख तक जो है, इतनी निश्चित अवधि तक जो है इसका परीक्षा परिणाम घोषित हो जाना था, लेकिन अभी नहीं हुआ, तो वो रिमाइंडर के तौर पर आपने दिलाया कि वो चीज़ अब पुनः की जाए, ठीक है। अनुस्मारक पत्र व्यवहार उसी रूप में प्रयुक्त होता है जिसके लिए अनुस्मारक भेजा जा रहा है। तो यहाँ पर इसमें किसी भी प्रकार का आप देखेंगे कि आ, मतलब जैसा उसका रूप है वो वैसे ही रूप में जो है आगे भेजा जाएगा, ये ध्यान में रखना है आपको। बाकी यहाँ पर कुछ और एक्स्ट्रा बात याद रखने की ज़रूरत आपको नहीं है। इसके अलावा जो मुख्य आपके और भी इसमें कुछ कुछ आपके सरकारी पत्र के जो या पत्राचार के जो प्रकार हैं, जिसमें आपके और भी रहे हैं देखना, जिसमें आपका एडवर्टाइजमेंट जिसको हम विज्ञापन कहते हैं, इसमें आपका तार आता है, ठीक है, जिसको हम टेलीग्राम के नाम से जाने जानते हैं। फिर एक आपका पृष्ठांकन आता है, इसको एंडोर्समेंट के नाम से भी जानते हैं, एंडोर्समेंट। और ये पूछा भी गया है देखना, E N D O R S E M E N T, इस नाम से रहता है आपका पृष्ठांकन, ठीक है। तो अंग्रेजी में वो रहेगा, ठीक है। और जैसे कुछ और रहता है इसमें, एक आदेश रहता है जिसको हम ऑर्डर कहते हैं, ठीक है, जो वित्तीय मंजूरियों के लिए ही मिलता है। तो ये कुछ अन्य भी हैं उसके भेद, उनको भी आप खाली समय में जो है एक बार ज़रूर देखें। आखिरी और महत्वपूर्ण चीज़ हम इसमें देखने वाले हैं अब आपका देखना, यह है सूचन, सूचना टेंडर या निविदा, ठीक है, सूचना टेंडर या निविदा, जिसको हम टेंडर नोटिस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। किसी सरकारी कार्यालय, विभाग या मंत्रालय द्वारा जब किसी भवन आदि का निर्माण करवाना होता है या कुछ सामान खरीदना और बेचना होता है तो प्राय निविदा या टेंडर आमंत्रित किए जाते हैं। ये तो आप हर गांव मोहल्ले में देखते रहते हैं कि इसके टेंडर इसको दिए, उसके टेंडर उसको दिए, ठीक है। तो ये चीज़ क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे कि कोई भी कार्यालय, विभाग या मंत्रालय किसी भी भवन निर्माण इत्यादि कोई भी चीज़ हो सकती है, उसका जो है वो करवाना होता है या कुछ कुछ सामान बेचना है, खरीदना है, है ना, कोई भी बात करनी हो तो वो क्या करेगा, टेंडर बुलाएगा, है ना, आमंत्रित करेगा। इसके समाचार पत्रों में विज्ञापन भी किए जाते हैं और परिपत्र भी बांटे जाते हैं, यानी कि दोनों तरीके सर्कुलर, जो हमने पहले पढ़ा ना, परिपत्र का मतलब सर्कुलर, कि हर एक विभाग में जाएगी, ठीक है, तो सबको बांटा जाएगा ऐसे करके, एक एक ही पत्र रहेगा, वो सेम पत्र दस जगह दे दिया कि ये चीज़ है, इसके नीलामी होने वाली है, या फिर इसका जो आपका आ, टेंडर होने वाले हैं, ठीक है। तो वो चीज़ है, इसको हम कहते हैं परिपत्र। अब आपको यहाँ से और क्लियर हो जाएगा कि एक ही पत्र जो है वो अलग अलग विभागों में जा रहा है और एक चीज़ ही कह रहा है, तो वो हुआ गश्ती पत्र जिसको आप कहते हैं, या फिर उसको आप सर्कुलर कहते हैं, या जिसको आपने परिपत्र के नाम से जाना जाता है। तो परिपत्र के जरिए भी इसकी सूचना दी जाती है और विज्ञापन समाचार पत्रों में इसके दिए जाते हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे जो आपका टेंडर नोटिस है। इसमें निर्माण कार्य का भी पूरा आपका ब्यौरा देना पड़ता है, ठीक है। और साथ ही साथ टेंडर कब इसकी शुरुआत हुई है, है ना, कि कब इसकी डेट है, कब इसका अंतिम जो अंतिम तिथि है, ठीक है, और कितनी इसकी जो है आप आपकी जो शुरुआती जो रकम रहेगी आपको देने देनी है ना, वो सारी चीज़ें जो इसमें रहती हैं, ठीक है। तो मतलब आप ये कह सकते हैं कि अगर किसी को कोई माल इत्यादि बेचना है या फिर किसी को भवन निर्माण इत्यादि बनाना है या सड़क निर्माण करना है या कुछ भी चीज़ करनी है, ठीक है, तो पहले पहल क्या है, उसको निर्माण कार्य का पूरा का पूरा ब्यौरा जो है वो दिया जाता है, ठीक है। तो ये भी बात आप यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि वो ब्यौरा उसको देना पड़ेगा। तो ये सामान्य सी चीज़ है, निर्माण कार्य का ब्यौरा देना, ठीक है। लास्ट में बोला है कि माल की बिक्री संबंधी निविदा कोई भी कर सकता है। तो ये बोला है कि अगर माल इत्यादि की बिक्री से संबंधित टेंडर तो कोई भी व्यक्ति भर सकता है, लेकिन अगर निर्माण कार्य के लिए जो रहेगा तो वो पंजीकृत ठेकेदार ही टेंडर भर सकता है कि जिसने अगर कोई निर्माण कार्य इत्यादि करवाना है तो वो क्या होना चाहिए, पंजीकृत होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर महत्वपूर्ण है, इसको आप ज़रूर याद रखें। बाकी इसमें कुछ भी नहीं रहता, यहाँ से सिर्फ इतना ही पूछता है देखना कि टेंडर से क्या अभिप्राय है, ये भी आपके पारिभाषिक शब्दों में पूछा जाता है। टेंडर का मतलब है निविदा, ठीक है। इसके साथ साथ अन्य जो इसके भेद बहुत सारे और भी रहे हैं जो कि उतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं हैं जितने ज़रूरी आपके लिए ये 10-15 जो भेद हैं जो मैंने यहाँ पर आपके बीच में रखे हैं देखना। इन 15 को भी अगर आप अच्छे तरीके से याद रखेंगे तो भी आपका काम जो है वो आसानी से बन जाएगा। न सिर्फ इनको आपने खाली याद रखना है, बल्कि आप इनके बारे में सिर्फ इतना सा अगर याद रखें ना कि इसको अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं, तब भी आप कुछ ना कुछ चीज़ें यहाँ से ज़रूर कर पाएंगे। और जो मुख्य मुख्य बातें इनमें रही हैं उनको आपको एक बार देखना ज़रूरी है, तभी बात बनेगी देखना, है ना। अगर आप बहुत ही अच्छे तरीके से चाहते हैं तो इसको ए टू जी सारी चीज़ें पढ़िए, एक बार इसको फिर से आप अपनी किताबों से देखिए। जो आपके पास ग्रेजुएशन का कोई भी विद्यार्थी है उससे उनकी किताबों को लीजिए और देखिए कि इसमें क्या है। प्रयोजनमूलक हिंदी बहुत अच्छी पुस्तक है, देखना आपको अवेलेबल होगी आपके पास। अगर कोई भी बीए का विद्यार्थी है वो आपको ज़रूर उसको दे देगा, ठीक है। तो अगर आप बीए के विद्यार्थी हैं तो उस बुक को खोलिए, अच्छे से देखिए, क्योंकि कॉलेज टाइम में हम ज़्यादा ऐसे मतलब हल्के में ही ले लेते हैं हिंदी को कि आ जाएगी, लेकिन जो आपकी कार्यालय हिंदी है वो थोड़ी सी मुश्किल रहती है। तो I hope कि आप सब लोगों के लिए ये क्लास जो है उपयोगी रही होगी। आगे हम देखेंगे आपकी जो सारी चीज़ें हैं इसी से संबंधित होकर जो गुजरने वाली जो चीज़ें हैं वो है आपका प्रतिवेदन, प्रारूपण और टिप्पण। ये तीन चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं जिनके बारे में आपको पढ़ना रहेगा। तो आगे हम देखेंगे इसके बाद किसके बारे में, जो आपका प्रारूपण या प्रतिवेदन और टिप्पण, इन तीनों के बारे में। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you.